अब यह जो तक्निक है यह बहुत ही कारगर तक्निक है इसमें केवल आपको एक specific पद्धती से आपको सोना है याने आपको लेटना है और अगर आप इस तरह से लेटेंगे तो देखेंगे किस तरह से आपको नीद बहुत जल्दी आएगी प्लस आप बहुत ही जल्दी एक relaxed state म चले जाएंगे और आप बहुत काम फील करेंगे क्या आपको नीद नहीं आती नीद नहीं आने के वज़े से आप बहुत गुसाय रहते हैं अपने काम पर आपका ध्यान नहीं रहता है तो इस वीडियो को पूरी तरह से आवश्य देखें प्री सब्सक्राइब करें मेरे च जाते हैं कुछ ऐसे कारण हैं जो आप में नहीं जाते हैं अगर आप एक नैसर की पद्दी से सोना जाते हैं तो सबसे पहली चीज़ आपको याद रखने हैं कि सोने से पहले बिलकुल आपको किताब या अपने स्मार्टपून पे ना रहें कोई गेंस ना खेलें अगर पहले उसे करना बंद कर दें तीसरी चीज़ आपको हमेशत रियाद रखने हैं वो है कोई चीज पड़े नहीं या टीवी ना देखें और डेफिनेट्ली आप अपने बेड से या जहां पे आप सोते हैं वाहें फोन को बिलकुल दूर रखें ये चीज़ें आपको बिलकु पेरों को सठा सकें आप इस तरह से कोई भी चुन्नी या शौल दे रहें या टाबल दे रहें इस तरह से अपनी आखों पर उसे लपेड लें लपेड लेने के बाद आप आपको ये ख्याल रखना है कि कान पूरे बंद हो और आखों से कुछ नहीं दिखें और इस तरह से सकें पर लेट जाएं अपने पैरों को आप सीधा या गुटने पर मोड भी सकते हैं हातों को जहां जाएं आप वहां रखें रिलाक्स टेट में इससे होता क्या है कि आपकी वेगिस नर्व या आपकी सिंफैटिक नर्व पूरी तरह से रिलाक्स हो जाती हैं और आप छचितमन धीरे-धीरे आपके नियंत्रण में आने लगता है आपके रुदै कीetted今े हो जयाती है रुदै को कांकरने में आसानी होती है अपकी प्राणशक्ति आपके मस्तिक्श तब आसानी से पहुँचती हैIS से आपको और भी बहुत फाइदे होते हैं आपको नीद बहुत जल्दी आएगी प्लस आपके विचलित और चींता करने की प्रवृत्ती में सुधार आएगा आर्थराइटिस, पाजन की तकलीव, सरदर्ड, उच्च या निम्न रगत चाप में भी ये बहुत फाइदे मन्द रहता है आपको ये विडियोस को देखने के लिए